सुप्रभातम बच्चों, आज हम कक्षा सातवीं सुरभि भाग दो के पार्ट टू को करेंगे। पार्ट वन में हमारा पाठ दो की हिंदी और प्रश्न नंबर एक से लेकर चार तक हो गया था। अब हम पार्ट टू को करेंगे। तो ये हमारा प्रश्न नंबर पाँच है हमारा। एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। यहाँ तक पहले हो गया था हमारा प्रश्न नंबर चार तक। प्रश्न नंबर पाँच में है, इसमें हमने प्रश्नों के उत्तरों को पूर्ण वाक्य में देने हैं। तो हमने यहाँ पे वदंतु लिखंतु चा, हमने इसको पहले बोलना भी है और फिर लिखना भी है। केशाम संख्या न्यूनतरा अभवत। तो इसका उत्तर आएगा पशुनाम संख्या न्यूनतरः अभवत। मेरे साथ भी बोलिए, पशुनाम संख्या न्यूनतरा अभवत। दूसरा है शृगालः मार्गे किम अपश्यत? शृगालः मार्गे सिंहस्य चरण चिह्नानि अपश्यत। गीदड़ ने रास्ते में शेर के पांव के निशानों को देखा। तीसरा है गुहा या समीपम गत्वा शृगालः किम अवदत्? गुहा या समीपम गत्वा शृगालः उच्चैः अवदत्, अयि गुहे अहम् आगच्छम् आगच्छं प्रतिदिनम् एव कथयं सर्वत्र कुशलम् अस्ति न वा? और चौथा है सत्यं ज्ञात्वा शृगालः किम् अकरोत्? इसका आएगा सत्यं ज्ञात्वा शृगालः तत्क्षणम् एव अधावत। और पांचवा है क पश्चातापम अकरोत्। तो पांचवे का आएगा सिंह पश्चातापम अकरोत्। तो आप लोगों ने इन प्रश्नों के उत्तर को भर लेना है अपनी पुस्तक में सभी ने। अब है बेटा हमारा प्रश्न नंबर छः, स्थूल पदस्य स्थाने समुचितं प्रश्नवाचक पदम चित्वा प्रश्न निर्माणं कुर्वन्तु। यह है आप लोगों का प्रश्न निर्माण। और प्रश्न निर्माण में हम हमेशा उत्तर को लिखने के लिए हमेशा हम किसका प्रयोग करते हैं? किम शब्द का प्रयोग करते हैं। कौन से शब्द का प्रयोग करते हैं? किम शब्द का। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग।
ठीक है, तो इसमें क्या है हमारा, पहला है सिंहा, सिंहा के लिए टिक कर लो कह, तो आप लोगों ने इसको भर लेना है, यहाँ पर आएगा कह। ठीक है बेटा, मैंने यहाँ पर राइट किया तो उसको भी आप लोग भी राइट कर लीजिएगा, तो इसको बाद में आप लोगों ने इसको भर लेना है। दूसरे का है सिंहात, हमने प्रश्न निर्माण इसका करना है, जैसे जो डार्क किया हुआ यहाँ पे सिंहा, ठीक है, ये कुछ एक टाइम पेपर में जब पूछे जाते हैं तो ये रेखांकित होते किए हुए शब्द, जिस जो जिनका आप लोगों ने प्रश्न निर्माण, जैसे सिंहा, सिंहात, ठीक है, पशवः, सिंहः, पशुनाम, शृगालः, इस प्रकार से भी इसको पेपर में लिखा जाता है। तो पहले का आएगा कह, दूसरे का गया कस्मात, तीसरे का गया है के, और चौथे का गया कह, और पांचवें का गया केशाम, और छठे का गया कह। ठीक है बेटा, अब हमारा प्रश्न नंबर सात, अधोलिखित वाक्यानि कथा क्रमानुसारेण लिखन्तु। तो इसको आप लोगों ने क्रम से लिखना है। कैसे लिखना बेटा, इसको क्रम से लिखना है। क्रम से लिखना आप लोगों ने यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने नंबरिंग की हुई, पहले यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, तो आप लोगों ने पहले में आएगा इसको इसलिए इस तरह लिख लीजिएगा, नंबरिंग कर लीजिएगा, एक तीन चार दो एक। पहले यहाँ पर एक को आप लोगों ने ऊपर से लिखना है, दूसरे में आप लोगों ने इसको लिखना है, तीसरे में आप लोगों ने इसको लिखना है, चौथे में आप लोगों ने इसको लिखना है, और पांचवें में आप लोगों ने इसको लिखना है। ठीक है बेटा, अब हम पार्ट टू में हम आज व्याकरण को भी पढ़ेंगे। तो आप लोगों ने मेरे साथ उच्चारण करना है सभी ने, बोलिए व्याकरणम धातु रूपाणाम प्रयोगः। इसमें क्या बेटा, हमारे पहले पुरुष दिए गए यहाँ पे और फिर वचन दिए गए। तो पुरुष हमारे इधर को होते हैं नीचे को, तो बोलिए प्रथमः मध्यमः उत्तमः। तो ये होगा हमारे तीन पुरुष हो गए। कितने पुरुष हो गए? तीन। प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। तो वैसी प्रकार से वचन हो गए हमारे। बोलिए वचनम, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। इसको आप लोगों ने बस पढ़ना है मेरे साथ। बालाः पठति ही, बालौ पठतः, बालाः पठन्ति ही। सः ऑब्लिक सा पठति, तौ ऑब्लिक ते पठतः और ते ऑब्लिक ताः पठन्ति ही।
इसका अर्थ होगा बेटा कि वह पढ़ता है, वे दो पढ़ते हैं, वे सब पढ़ते हैं। ठीक है, जैसे और इसका भी बालाः पठति कि बालक पढ़ता है, वे दो बालक पढ़ते हैं और वे बहुत सारे बालक पढ़ते हैं। अब मध्यम पुरुष की बात करते हैं। त्वं पठसि, युवां पठतः, यूयं पठत। अर्थात त्वं पठसि कि तू पढ़ता है, युवां पठतः तुम दोनों पढ़ते हैं, यूयं पठत तुम सब पढ़ते हैं। उत्तम पुरुष में है अहम पठामि, आवाम पठावः, वयम पठामः। अहम मीन्स मैं पढ़ता हूँ, हम दोनों पढ़ते हैं, हम सब पढ़ते हैं। ठीक है, और इसको हम इस प्रकार से भी पढ़ते हैं। कभी हमने जैसे धातु को पढ़ते हम लोग कि पठ धातु को लट लकार में, तो पठती पठतः पठन्ति, पठसि पठतः पठत, पठामि पठावः पठामः। ती ताः अन्ति, सी थः थ, आमी आवः आमः। ठीक है, अब यहाँ पर अभ्यास को हम करेंगे। उदाहरणम अनुसृत्य रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। आप लोगों ने रिक्त स्थानों को पूरा करना है। ठीक है बेटा, तो पहले में आएगा अहम, जो रिक्त स्थान था पहले पठामी। अब आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर सीधा पठामी क्यों आया, तो ये हमारे पास जो पहला यहाँ पे अहम आवाम पठावा वयम पठ, ठीक है, तो यहाँ पर रिक्त स्थान और यहाँ पर रिक्त स्थान था, यहाँ पर भरा हुआ। तो हमने देखना है कि यहाँ पर आवाम पठावा की बात आ रही कि हम दोनों पढ़ते हैं, इससे हमें ज्ञात हो रहा है कि यहाँ पर कौन सी धातु आएगी, पठ धातु। तो इसलिए यहाँ पर आएगा अहम पठामी और यहाँ पर आएगा पठामः। अब दूसरे में क्या है, बालिका नृत्यति है यहाँ पे लिखा पहले, इसको आप लोगों ने लिखना है बालिके नृत्यतः, और यहाँ पर आएगा नृत्यंती, और त्वम के साथ धावसी, और फिर आएगा धावतः, और फिर आएगा जनौ भ्रमतः और जनः भ्रमन्ति ही, गजः चलती और गजः चलन्ति ही। और इसको भी पूरा करना है, चटका कूजती चटके कूजतः, और फिर नीचे आ गया त्वम क्रीडसी से आगे युवाम क्रीडतः और यूयम क्रीडत। समझ आ गया बेटा?
इसका अर्थ होता है पठामी का अर्थ होता है पठ धातु है, यहाँ पर इसका अर्थ होता है पढ़ना। और यहाँ पर नृत्य धातु आई, नृत्य का मीन्स होता है नाचना। और धाव धातु आती है बेटा, धावती, धाव से ही आती दौड़ने के लिए। और भ्रम धातु आती है घूमने के लिए, चल धातु आती है चलने के लिए। और चटका कुजती, और कुछ धातु आती है चहचहाने के लिए, जो पक्षी बोलता है। और क्रीड धातु आती है, क्रीड मीन्स खेलना, ठीक है। और अब हमारा प्रश्न नंबर दो है, अधोलिखित वाक्यानि उचित धातु रूपे पूरयन्तु। इसको भी आप लोगों ने रिक्त स्थानों को पूरा करना है। तो पहले से यहाँ गरजती पे टिक पहले ही भरा हुआ यहाँ पे वयम, तो यहाँ पर आप लोगों ने लिखा वहाँ को टिक कर लीजिएगा, इसको आप लोगों ने यहाँ पर भरना है। तीसरे में आएगा स्तः, स्तः को टिक कर लीजिएगा। अब पेज नंबर टेन पे आ जाइए। चौथे में आएगा नमतः, और पांचवें में लिखतः, और छठे में आ जाइए पश्यत, ठीक है। अब प्रश्न नंबर तीन है, उदाहरणानुसारम वाक्यानि पूरयन्तु। तो यहाँ पे बेटा पहले लट लकार है और फिर है लंग लकार, ठीक है। लट को लंग लकार में भरना है, ठीक है। यहाँ पर लट लकार में भरना आप लोगों ने और इधर लंग लकार में भरना है। तो पहले देख लीजिएगा, ये भी भरा हुआ पहले। प्रश्न दूसरे में आ जाइए, त्वम गच्छसि त्वम अगच्छः, इसको अगच्छा भरना आपने। तीसरे में अहम चलामि ही, ठीक है। चौथे में ते गच्छतः, ते बालिके गच्छतः, ठीक है बेटा। और पांचों में यहाँ पे नमत है लिखा हुआ, तो यहाँ पर आपने क्या लिखना है, अनमत, ठीक है बेटा। ये हमारा पार्ट दो हो गया है। धन्यवाद बच्चों।